कि असलामने कुं दोस्तों कि आज जाल है थीटा का मीदाब सब ठीटा होगें आज की वीडियो है मेरे लैपटोप के मतलग मेरा लैपटोप जो था उसका कीबोर्ड वो है खराब हो चुका है तो मैंने सोचा कि आपके लिए भी एक ऐसी वीडियो लेकर हो जिससे आपको यूज का कीबोर्ड है जो वह कुदबा कुदबा कुद जो चलता है वह मसला इसमें तो आज उस मसले का मैंना कुछ ऐसा हल बताऊंगा कि आप वहाल कर सकें तो आपके पैसे थोड़े बहुते लगेंगे क्योंकि एक्स्टरनल कीबोर्ड की जवर्ट पर सकती है तो वह पै करें किया आपका क्या जाता है एक बटब लिए ले तो डिस्फिर करना है ना आपने तो आप कर दिया करें तो मुझे भी मोटिवेशन हो चाहिगी तो मैं आपके लिए मुस्सला द्यानी कोश्शिक रही और है ऐची यह यह हमादी तूलकित जिससे हम आज लटो की जो स्क्रीव भूगा रहे हैं वह सारे खोलेंगे तो यह मुटिक किसम की टूलकित है तो इसमें से सरसे ब्रीक वाला जो होगा यह वाला इसे हम इस्तमाल करेंगे लैप्टो को खोने के लिए चलें लैप्टो को खोना स्टार्ट करते हैं यह स्क्रीव भीड़ा रहे हैं एक दो तीन चार पांक छे साथ आठ नो दस स्क्रीव ह हुआ हुआ है नाच तरह प्ल चुके हैं तो अभी ये पिछला जो केस कवर है तो ये उतारना है ऐसे हाल से उत्रेगा पता नहीं मैं उतार के देख लेता हूं कि एक दो मुद्वा मैंने पहले भी ये खुला हुआ तो अमीड है ये खुल जागा मेरे से अगर नहीं खुला तो मुझे ये जो स्क्र्यू होगा है वो चेंज करना पड़ेगा इतना सा खुल जबता है लेकिन इसके लिए मुझे चप्टा होता है न स्क्र्यू पेच का ये तो चार मूव वाला है मुझे चाहिए सिर्फ एक मूव वाला ये तो इससे हम को लेंगे इसका पिछला बैक कवर ख्या लखना है कि इसका कोई नट वगारा जो है वो गुमना जाए कोशिश करनी है लाग वगारा ना टूटें सके अगल लाग टूट गे तो फिर मुश्कल हो जाएगी पैक करने में दोबरा यह मारा लेटोप है जो वो खुल चुका है यह यहां से निकल चुका है तो यह ऐसे स्पीकर एक दर है एक इसका स्पीकर यह वाला लगा हुआ है और यह इसकी है बैटरी में बैटरी जो इसकी बैटरी है तो यह इसकी हार्ट डिस्क है तो यह इसका है यूस्बी बगारा लगाने के लिए तो यह इसका है जी यहां पे इसका प्रोसेसर वगारा रहें वगारा है यह वैसे टीपिकल नहीं है जो के होता है प्रोसेसर जो के खुद ही कूल होता है इसके साथ फैन बगारा नहीं लगा हुआ तो यह उसका यह नहीं है पिछे से आपको दिकार रहा हूं तो अभी हमने करना क्या है हमने करना क्या है यह खोल लिया हमने तो हमने किसी और चीज को नहीं हाद लगाना ना हमने बैटरी खोलनी है ना हमने यह खोलना है और ना ही यह खोलना है और ना ही इन में से कोई खोलना है हमने क्या हमने क्या हमने खोलने है यह वाले नट जो के हा हाइड डिस्क की कonnection है ये connection हाइड डिस्क का तो आपने कोशिच न्यक्स के खूल से हर अधिस्क के नीचे आपको मैं खूल के दिखा देता हूं bisa अ मैंने यह पहले कोला हुआ आए का दो मर्तभा तो इसलिए मुझे मुझे मालूने करना तो यह एकनट हो गया इसके मैंने एकसर एक आधा नाट इसका मैंने पिछली दफ़ा गूम कर दिया था तो यह लैपटोब में आख़ा गर्मी की वह आशाना इसका आप देख सकते हैं यह यह भी यह तोड़ के यहां पर गिरा हुआ है क्योंगे गर्मी की वह आशेना वह प् अधा यह गर्वाट बहुत अच्छा है तो यह जी मैंने हार्डिस्क आप देख सकते हैं कि मैंने ऐसे प्पाई है और सएड़ पर कर दिया मैंने यह नहीं कोला यह वाला लॉट मैंने नहीं कोला तो आपको हार्डिस के नीचे यह यह आते हुए नजर आरी हैं यह यह जो तो इनको निचेना क्योंकि यह वाई इस जो मत्रबोरा मेन उसके सांथ क्रेक्टिड है क्योंकि यह एक अलादा पैनल है तो वह उन्होंने क्नेक्टिड किया इसके साथ तो हमने पिरेंग हाल लगा ना जिसको यह है कीज़ा क्नेक्शन तो यह क्या выполn करना है क्योंकिके कीज़ार का आप कश सफ वो एक बटन हम इसका वो जैसे कहते हैं । आंसके हैं खेंगे ख़राब होगा है तो लगाण चरहिए य। जयता है परे दो तुफ़ा किया तीं तुफ़ा किया लगन मुझे तो मसला हल नहीं हुआ तो मैंने तो उसका जो हल निकल ला है वो यह है कि वह डिस्टर्ब ना करे आप अपको तो आप ऐसा करें कि इसका जो कीबोर्ड है वो खोलें और उसे डीटाइच कर दें क्योंकि अगर आप यह कीबोर्ड दिलवाएंगे तो आपको कम अज़ कम अब यह के जाएंगे लिए जैसे तो मेरा लैटोब टाउड क्रीन है लेकिन फिर भी गां करने के लिए कीबोर्ड जो है एक समाल हो सकता है लेकिन मैं आपको मशहर देताऊ हैं का एकस्टनल की बूर ले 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 साथ जो आ झाया आप पां sur का मिल जाता है बाथी आप लूप का अटैल जाता है तो वह आप यूज करें. तो उसके साथ काम चलाएं तो अभी मैंने यह करती है ॉडिटेच्ट तो अभी मैं चला आकर अग तखाता हूँ बंद कर् Ms. Pillar घर्दा तो आप यह देख लें नाटल लग्जी निकला है कि सारे जो तैना नाटलों वहारा को वो सारे टूट चुके हुए अब देश ते मैंने पुछ भी निकिया यह सारे अंदर से टूटे हुए निकले हैं यह देखें आप यह देखें यह सारे अंदर से तूटे हुए निकले हैं तो मेरे सीन में हुआ कुछ यू है कि मैंने लैपटोप के जो था वो कीबोर्ड वो डीटेच कर दिया था तो आज मैंने दोबारा अटेच किया है तो अब इशु कोई नहीं दे रहा लैपटोप तो मैं भी यूज करत हो इसे तो फिर देखते हैं के इशु देता है कर नहीं देता अब ही लैपटोप मेरे खासे बंद हो चुका है चलाते हैं से अब चल जाए अलग रहे जैसे कि आपने सब देख लिया कि कैसे यह कीबोर्ड को डीटेच करता है आपने तो मेरे सीन में हो ऐसा था कि मैंने हीटाप होता था ताब वो मसला आजाता था इकॉल तू का बचो गटन अना प्लस का उसमें तो वो खुदबा कुद वो इकॉल टू करता रहता था तो मैंने फिर दुबारा वसे डीटेच करके रख दिया था तो वो डवजूटी फोटी लगी रही थी तो मेरे खासे कोई किया के नहीं किया अब मैंने दुबारा अटैज किया के वोड को तो अभी ठीक चर रहा है तो अगर आपको दुबारा ऐसा कोई मसला आया आपने डवजूटी फोटी लगा कर देख लेना है जिस बटन से इशू आ रहा है उसी बटन पर डवजूटी की स्प्रे करके आपने टीशू पेपर से उसे साफ कर लेना है फिर उस बटन को दुबाना बाबार बाबार दुबाई जाना दुबाई जाना दुबाई जाना तो उमीद है कि आपका मसला हाल हो जाएगा अगर मसला हाल नहीं होता दुबारा बाबार तांग करता है आपको तो आपने सेम यही जो प्रोसीजर है मैंने लगाया तो यह प्रोसीजर आपने लगाना है और उसका कीबोड डिटाइज कर देना है और एक्सटरनल कीबोड जो है वह आपने यूज कर लेना है तो आपका लैप्टॉप बच्छी से चलता रहेगा कोई टेंशन नहीं आएगा आपको तो मैं आपके लिए अच्छी वीडियो लाने की कोशिच कर रहा हूं तो प्लीज कमेंड में बताया करके आप कैसी वीडियो देखना चाहते हैं मैं कोश्चिच करूँ ऐसी वीडियो आपके लिए लेकर हूं तो आज के लिए तना ही अल्लाहाफिस